हेलो गाइस, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस, जैसा कि आप मोबाइल की स्क्रीन पर motivational thought shayari status video देख रहे हैं, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कुछ इस तरह की स्टेटस वीडियो बनाकर सिखाने वाला हूं। दोस्तों आपको इस तरह की motivational thought shayari status video बनाने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाकर पिक्सल लैब ऐप को डाउनलोड कर लेना है। पिक्सल लैब ऐप डाउनलोड होने के बाद इसको ओपन करना है। ऐप ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको बीच में एक टेस्ट वाला ऑप्शन मिल रहा है, इसको आपको डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है डिलीट वाला, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही न्यू टेस्ट वाला ऑप्शन डिलीट हो जाएगा। अब आपको गाइस ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, यूज इमेज फ्रॉम गैलरी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ से आपको उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप वीडियो को बनाना चाहते हैं। यहाँ पर गाइस हम इसमें एक वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इस वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ से आपको नीचे में एक ऑप्शन मिल रहा है नाइन रेशो सिक्सटी वाले, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इस तरह से आपको इसको सिलेक्ट करना है। अब आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपकी स्क्रीन पर कुछ इस तरह से वॉलपेपर आ जाएगा। अब दोस्तों आपको इसमें एक black screen shadow PNG image को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए आपको ऊपर प्लस वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है फ्रॉम गैलरी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको black screen shadow PNG image को सिलेक्ट करना है। आपको इस इमेज की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके इस इमेज को डाउनलोड कर लेना है। तो आपको इस तरह से पीएनजी इमेज को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको पीएनजी इमेज को कुछ इस तरह से बड़ा करके फुल स्क्रीन में लगा देना है। आप अपने हिसाब से वॉलपेपर में लगा सकते हैं। इस तरह से हम पीएनजी इमेज को लगा देंगे। अब आपको इसमें शायरी लिखनी है। शायरी लिखने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिला है टेक्स्ट वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको शायरी को लिख देना है। तो दोस्तों मैंने शायरी को पहले से ही कॉपी कर रखा है, तो यहाँ पर हम उसको पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने शायरी को पेस्ट कर दिया है। अब आपको ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी शायरी कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब हम शायरी को एडिट करेंगे। एडिट करने के लिए आपको नीचे साइड से राइट साइड में स्क्रॉल करना है। इस तरह से स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको कलर वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको शायरी में कलर को लगा देना है। तो दोस्तों हम शायरी में कुछ इस तरह से कलर को लगाएंगे। इस तरह से दोस्तों आप सिलेक्ट करके अलग अलग कलर को लगा सकते हैं।
तो दोस्तों हम सभी में अलग अलग कलर को लगा लेते हैं, आपको भी इसी तरह से अलग अलग कलर को लगा लेना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने शायरी में अलग अलग कलर को लगा लिया है। आपको यहाँ से आपको सिलेक्ट करते जाना है और जो भी कलर इसमें लगाना चाहते हो आपको इसको लगा लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी शायरी कुछ इस तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फिर से राइट साइड में स्क्रॉल स्क्रॉल करना है इस तरह से। यहाँ पर आपको एक फॉन्ट वाला ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आप क्लिक करके जो भी फॉन्ट इस शायरी में लगाना चाहते हैं आप उसको लगा सकते हैं। तो हम इस वाले फॉन्ट को लगा लेंगे। अब ओके पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद बीच वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, इस तरह से राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है स्टोक, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको इसको ऑन कर देना है। ऑन होने के बाद यहाँ से आप अपने हिसाब से शायरी को एडिट कर सकते हैं, जिस भी तरह से आप एडिट करना चाहते हैं। इस तरह से हम शायरी को एडिट कर लेंगे और नीचे साइड में अच्छे से लगा देंगे इस तरह से। अब आप देख सकते हैं हमारी शायरी है जो वॉलपेपर में एडिट हो चुकी है। अब गाइस आपको इसमें फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों अगर आप यहाँ से Instagram I'd को इसमें लिखना चाहते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं। तो चलिए हम Instagram I'd को लिख देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपनी Instagram I'd को यहाँ पर लिख दिया है। लिखने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको नीचे साइड में इसको अच्छे से सेट करके लगा लेना है। इस तरह से हम इसको सेट करके लगा लेंगे। यहाँ से गाइस आपको फॉन्ट में जाकर इस वाले फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। तो इस वाले फॉन्ट को हम इसमें सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा वॉलपेपर कुछ इस तरह से एडिट हो चुका है। अब आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको क्वालिटी को इसमें सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको सेव टू गैलरी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये इमेज डाउनलोड होने लगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो वॉलपेपर है गैलरी में सेव हो चुका है। अब दोस्तों आपको इनशॉट ऐप को डाउनलोड करना है। इनशॉट ऐप की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके इनशॉट ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने के बाद इसको ओपन करना है।
इनशॉट ऐप ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से गाइस आपको उस वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जो जिसको आपने अभी पिक्सल लैब ऐप से एडिट किया था। तो यहाँ पर हम उस वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लेंगे। गाइस आप देख सकते हैं स्क्रीन पर वॉलपेपर आ चुका है। अब गाइस आपको कैनवास वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से आपको नाइन सौ सिक्सटी वाली साइज को सिलेक्ट करना है। इस तरह से आप अच्छे से वॉलपेपर को सेट करके लगा सकते हैं। अब आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको सेकंड नंबर पर एक ऑप्शन मिल रहा है म्यूजिक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको एस्टर आइडो फ्रॉम वीडियो पर क्लिक करना है। तो दोस्तों हम इस वीडियो के साउंड को लगाएंगे तो आपको इस वीडियो की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों हम इस वीडियो के साउंड को अपनी वीडियो में लगाएंगे। अब आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं हमारी वीडियो में साउंड लग चुका है। अब आपको फिल्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको फर्स्ट में मिल रहा है ग्लिच, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको लास्ट में जाना है, जेपीईजी वाले इफेक्ट को आपको लगा देना है। इस तरह से आपको इसको लगा देना है। आप इसको अच्छे से एडजस्ट करके लगा सकते हैं। तो इस, इस तरह से हम एडजस्ट करके इसको लगा देंगे। अब आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको इफेक्ट लेयर को खींचकर वॉलपेपर की लेयर के बराबर कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी वीडियो पूरी तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। हम वीडियो को चलाकर देखेंगे। दोस्तों देख सकते हैं हमारी वीडियो कितने अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब आपको इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिला है सेव वाला, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक क्लिक होने के बाद आप यहाँ से क्वालिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इसको दस सौ अस्सी पी की क्वालिटी में डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए आपको फिर से सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारी वीडियो डाउनलोड होने लगी। तो दोस्तों आप इसी तरह से Instagram reels के लिए थॉट शायरी स्टेटस वीडियो बना सकते हैं। गाइस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।